नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर मीटिंग करते हैं महिला पहलवान खिलाड़ियों के साथ। इस मीटिंग के कई मायने निकलते हैं कि सरकार ने घुटने टेक दिए, कई मायने निकलते हैं कि अनुराग ठाकुर अब समर्थन में उतर आए हैं पहलवान खिलाड़ियों के और बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दिखाई दे रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है? क्या अनुराग ठाकुर जिस तरीके से दोबारा पहलवानों के साथ मीटिंग करते हैं, छः घंटे की मीटिंग होती है और इस मीटिंग में पहलवान खिलाड़ियों की शर्तों को माना जाता है, क्या वाकई यहाँ पर वो चीज़ें होती हुई नजर आएंगी या सिर्फ ये एक ढोंग है, दिखावा है जो कुछ भी हो रहा है? दरअसल आपको ये बता दें कि भारतीय कुश्ती महासंघ के जो अध्यक्ष रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह, उनका कार्यकाल पूरा हो चुका है, उनका समय पूरा हो चुका है। ऐसे में बृजभूषण शरण सिंह को हटाना ना हटाना एक बात है, क्योंकि अब वो उस पद पर तो नहीं रह सकते, क्योंकि तमाम अधिकारियों के साथ जो ओलंपिक संघ थे उन्होंने भी फैसला सुना दिया था कि अधिकार या कोई भी फैसला लेने का अधिकार उनके पास नहीं होगा। लेकिन साथ ही साथ बृजभूषण शरण सिंह का कार्यकाल भी पूरा हो जाता है और उसके बावजूद भी उनको हिदायत दी जाती है कि इस पद पर रहते हुए आप कुछ भी कदम नहीं उठा सकते हैं। कार्यकाल पूरा होने के बाद एक शर्त यहाँ पर महिला पहलवान खिलाड़ियों की होती है कि भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष पद पर कोई महिला आनी चाहिए और महिला आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम नहीं चाहते कि बृजभूषण शरण सिंह जैसा शख्स वहाँ पर फिर से मौजूद हो। वहाँ पर वही आदमी ऐसे आए जो महिला पहलवान खिलाड़ियों के साथ, युवा लड़कियों के साथ यहाँ पर यौन शोषण करते हुए नजर आए, उन्हें गलत तरीके से छूते हुए नजर आए या उनको टॉर्चर करते हुए नजर आए। तो ऐसे में पहलवान खिलाड़ियों की शर्त एक ये थी, एक शर्त ये थी कि जिन पहलवानों पर कार्रवाई की गई है, मुकदमे दर्ज किए गए हैं, वो वापस ली जाए, उन्हें सुरक्षा दी जाए, बृजभूषण शरण सिंह को लेकर एक कड़ा फैसला लिया जाए। जिसके बाद अनुराग ठाकुर ने तो ये कह दिया कि हाँ, हम आपकी सारी शर्तों को मानने के लिए तैयार हैं, इसलिए यहाँ पर अभी धरना रोका गया है। तो क्या यहाँ पर एक साजिश है कि धरना रुक जाए, यहाँ पर धरना रुक जाए और यहाँ पर उसके बाद देखा जाए कि शांत हो गए, अब इस मुद्दे पर क्या होता है, वो जांच तो चलती रहेगी, जांच चलेगी, उसके बाद कुछ नहीं होता हुआ नजर आएगा। क्या कुछ ऐसा है या फिर यहाँ पर जो महिला शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है, अनुराग ठाकुर ये भाप चुके हैं कि यहाँ पर विनेश फोगाट, साक्षी मलिक जो पहलवानों का नेतृत्व कर रही हैं वही अध्यक्ष पद पर आना चाहती हैं, या फिर यहाँ पर बबीता फोगाट को उतारना चाहती हैं, मतलब किसी भी तरीके से कुछ भी हो सकता है। इसलिए अनुराग ठाकुर यहाँ पर अभी उनकी बातों को तो मानते हुए तैयार तैयार हो चुके हैं ताकि धरना खत्म हो जाए, लेकिन क्या वाकई यहाँ पर आ, उनकी बातों को मानना था या फिर धरना खत्म करना करवाना ही था? क्या लगता है आपको? और इस मुद्दे पर यह भी बताइए कि अगर भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष पद से बृजभूषण हट चुके हैं तो ऐसे में दूसरा अध्यक्ष कौन होना चाहिए? क्या वाकई महिला के रूप में होना चाहिए या फिर जिस तरीके से बातें कही जा रही हैं कि विनेश फोगाट साक्षी मलिक के जरिए यहाँ पर अध्यक्ष चुना जाएगा, क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।